हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel success junction, एक कदम सफलता की ओर। और हम लेकर के आ गए आपके लिए MISSION MPPSC 2021, जो कि है एक फतेह बैच बाई Success Junction. अब ये जो एमपी के स्टैटिक के जो प्रश्न हैं, अब वो वे प्रश्न आपकी परीक्षाओं में देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर नया syllabus आ गया है और स्पष्ट बता दिया गया है कि एमपी की static gk आपको देखने को मिलने वाली है MPPSC के एग्जाम्स में। कल ही ये जो syllabus आया, अगर आप syllabus पढ़ करके देखेंगे तो उसमें अलग से एक चैप्टर दिया हुआ है। अब ये जो हम static gk लेकर के चल रहे हैं, ये static GK MP police और MPSI के लिए भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ऑल एमपी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है एमपी की static gk. तो आइए बिना समय गवाए हुए चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। तो पहला प्रश्न है, विश्व की पहली टाइगर सफारी मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थापित की गई? और ऑप्शन एक है रीवा, ऑप्शन दो है सतना, ऑप्शन तीन है पन्ना और ऑप्शन चार है मंडला। तो कहां पर स्थापित की गई विश्व की पहली टाइगर सफारी? आइए इसका आंसर देखते हैं। तो सतना जिले में यहां पर विश्व की पहली टाइगर सफारी स्थापित की गई है। तो आइए अतिरिक्त जानकारी कुछ आपको देते हैं पहली टाइगर सफारी के बारे में। तो 3 अप्रैल 2016 को सतना के मुकुंदपुर में पहली टाइगर सफारी खोली गई। आपसे उसकी डेट भी पूछी जा सकती है कि कब खोली गई। तो 3 अप्रैल 2016 को कहां पर? सतना में, और सतना के भी कहां पर? मुकुंदपुर नामक स्थान पर पहली टाइगर सफारी खोली गई, जो कि विश्व की पहली टाइगर सफारी है। ये बात आपको याद रखना है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? आपको इस बात पर गौर करना है कि सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान पूछा जा रहा है। ऑप्शन एक है फॉसिल, ऑप्शन दो है माधव, ऑप्शन तीन है वन विहार और ऑप्शन चार है पन्ना। तो कहां पर स्थापित किया गया मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान? आइए इसका आंसर देख लेते हैं। तो फॉसिल, जी हाँ, फॉसिल में यहाँ पर मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किया गया है। तो आइए अतिरिक्त जानकारी आपको देते हैं फॉसिल के बारे में। तो फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के डिंडौरी जिले में शाहपुरा नामक स्थान पर स्थित है। static gk आपसे बहुत डीपली पूछी जाती है। तो राष्ट्रीय उद्यान जो है वो फॉसिल मध्य प्रदेश में डिंडौरी जिले में और शाहपुरा नामक स्थान पर स्थित है। तो यह बात आपको याद रखनी है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। कौन सा उद्यान जीवाश्म अवशेषों के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन एक है घुघुआ, ऑप्शन दो है सुहागी पहाड़, ऑप्शन तीन है भीमबेटका और ऑप्शन चार है मैहर। तो कौन सा स्थान है जो जीवाश्म अवशेषों के लिए प्रसिद्ध है? आइए इसका आंसर देखते हैं। जी हाँ, जो घुघुआ है आपका वो जीवाश्म अवशेषों के प्रसिद्ध है। यहाँ पर डायनासोर के जीवाश्म भी पाए गए हैं। तो कहाँ पर स्थित है घुघुआ, वो भी हम आपको बता देते हैं। तो डिंडौरी जिले के शाहपुरा में राष्ट्रीय उद्यान घुघुआ अपने जीवाश्म अवशेषों के लिए प्रसिद्ध है। तो जो घुघुआ राष्ट्रीय उद्यान है वो डिंडौरी जिले में स्थित है और किस लिए किस लिए प्रसिद्ध है? तो अपने जीवाश्म अवशेष, यहाँ पर डायनासोर की हड्डियां पाई गई हैं, जिससे यह बिल्कुल स्पष्ट हो गया कि डायनासोर हुआ करते थे और मध्य प्रदेश के डिंडौरी जिले में भी डायनासोर के अवशेष पाए गए हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
मध्य प्रदेश का प्रमुख सर्प उद्यान कहां पर स्थित है? पहला सर्प उद्यान की बात कर रही है, जहां पर भी पहला शब्द लग जाए आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा। ऑप्शन एक है भोपाल, ऑप्शन दो है टीकमगढ़, ऑप्शन तीन है सतना और ऑप्शन चार है छतरपुर। तो कहां पर स्थित है प्रथम सर्प उद्यान? आइए इसका आंसर है भोपाल। जी हां, भोपाल में स्थित है मध्य प्रदेश का प्रथम सर्प उद्यान। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत भोपाल में सर्प उद्यान स्थित है। अब देखिए वन विहार आपसे पूछा जा सकता है, तो मध्य प्रदेश के भोपाल जिले में वन विहार राष्ट्रीय उद्यान स्थित है और जो भोपाल है वो मध्य प्रदेश की राजधानी भी है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी उद्यान किस राष्ट्रीय उद्यान का एक नया नाम है? ऑप्शन एक है पेंच, ऑप्शन दो है सतपुड़ा, ऑप्शन तीन है कान्हा किसली और ऑप्शन चार है बांधवगढ़। तो आइए इसका आंसर देखते हैं क्या है। जी हाँ, पेंच राष्ट्रीय उद्यान जो है उसका नाम है इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी। अब आपको याद कैसे करना है, तो पासे पेंच पासे प्रियदर्शनी, और प्रियदर्शनी किसका नाम था? इंदिरा गांधी का दूसरा नाम प्रियदर्शनी था। जवाहरलाल नेहरू जी उन्हें प्रियदर्शनी कहकर के पुकारते थे। आइए अतिरिक्त जानकारी देते हैं आपको इंदिरा गांधी उद्यान के बारे में। पेंच राष्ट्रीय उद्यान का नाम प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। आपको याद रखना है उन्नीस सौ तिरासी में प्रियदर्शनी उद्यान की स्थापना की गई थी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का पहला वन्य जीवन जागरूकता केंद्र कहां पर खोला गया? स्टैटिक का बहुत महत्वपूर्ण यह प्रश्न है। ऑप्शन एक है छिंदवाड़ा, ऑप्शन दो है रालामंडल इंदौर, ऑप्शन तीन है बोहनी नरसिंहपुर या फिर ऑप्शन चार है खमरिया जबलपुर। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। जी हाँ, रालामंडल इंदौर में स्थित है मध्य प्रदेश का पहला वन्य जीवन जागरूकता केंद्र। आइए अतिरिक्त जानकारी आपको देते हैं वन्य जीवन जागरूकता केंद्र के बारे में। तो इंदौर के निकट रालामंडल अभ्यारण्य में पहला वन्य जीवन जागरूकता केंद्र उन्नीस सौ नवासी में स्थापित किया गया। आपको डेट याद रखनी है, उन्नीस सौ नवासी में पहला वन्य जीवन जागरूकता केंद्र स्थापित किया गया है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। किस आरक्षित क्षेत्र में सोन चिरैया को सुरक्षित रखा गया है? ऑप्शन एक है करैरा, ऑप्शन दो है घाटीगांव, ऑप्शन तीन है उपरोक्त दोनों और ऑप्शन चार है इनमें से कोई नहीं। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। उपरोक्त दोनों, यानी कि आपका करैरा और घाटीगांव, इन दोनों जगह पर सोन चिरैया को सुरक्षित यानी आरक्षित क्षेत्र स्थापित किया गया है। तो गोडावण या सोन चिरैया के संरक्षण के लिए शिवपुरी और ग्वालियर क्षेत्र को आरक्षित किया गया है। देखिए सोन चिरैया का दूसरा नाम गोडावण भी है। आपसे पूछा जा सकता है कि गोडावण के लिए आरक्षित क्षेत्र कौन सा है, तो भी सोन चिरैया बोलेंगे, और सोन चिरैया के लिए कौन सा आरक्षित क्षेत्र है तो भी हम करैरा और घाटीगांव ही लगाएंगे। करैरा आपका शिवपुरी में स्थित है और जो घाटीगांव है वो आपका ग्वालियर में स्थित है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है, यह आपसे पूछा गया है। देखिए यहाँ पर सबसे छोटा अभ्यारण्य पूछा जा रहा है, ना कि राष्ट्रीय उद्यान। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, अभ्यारण्य की बात की जा रही है। ऑप्शन एक है गांधी सागर, ऑप्शन दो है रातापानी, ऑप्शन तीन है रालामंडल या फिर ऑप्शन चार है ओरछा। इसका आंसर देखते हैं।
तो राला मंडल जो कि इंदौर में है, मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य है। तो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य राला मंडल इंदौर में स्थित है। इसका क्षेत्रफल दो दशमलव तीन चार पाँच किलोमीटर है, मात्र इतना ही इसका क्षेत्रफल है राला मंडल जो कि इंदौर में स्थित है, मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र सफेद बाघों के लिए जाना जाता है? बहुत बार यह प्रश्न विगत परीक्षाओं में आया हुआ है। पटवारी ने इसको दो से तीन बार अपने एग्जाम में कवर किया था। ऑप्शन एक है रोहिलखंड, ऑप्शन दो है बघेलखंड, ऑप्शन तीन है मालवा या फिर ऑप्शन चार है निमाड़। आइए इसका आंसर देखते हैं। जहां बघेलखंड यह आपका आंसर है, सफेद बाघों के लिए प्रसिद्ध है। तो मध्य प्रदेश का बघेलखंड सफेद बाघों के लिए जाना जाता है और बघेलखंड में भी स्पेशली रीवा जो क्षेत्र है वह सफेद बाघों के लिए बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो संजय राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के किस जिले में आता है? बहुत ही फेमस ये राष्ट्रीय उद्यान है। ऑप्शन एक है सीधी, ऑप्शन दो है जबलपुर, ऑप्शन तीन है नरसिंहपुर या फिर ऑप्शन चार है छिंदवाड़ा। और इसके लिए हम आप, आपको एक ट्रिक भी बताने वाले हैं। तो सीधी, जी हाँ, आप ऐसे याद कर सकते हैं, संजय राष्ट्रीय उद्यान सीधी जिले में स्थित है, संजय सीधा है, यानी संजय नाम का कोई लड़का है और बहुत सीधा है, तो ऐसे आप याद कर सकते हैं संजय सीधी, यानी संजय राष्ट्रीय उद्यान सीधी जिले में स्थित है। तो इसे उन्नीस सौ इक्यासी में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था और दो हज़ार आठ में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। तो संजय राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर में भी शामिल है और उन्नीस सौ इक्यासी में राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया, दो हज़ार आठ में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। तो आपको इस बात को याद रखना है, दो हज़ार आठ में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। सांख्य सागर झील किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? क्योंकि राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है यह झील तो बहुत महत्वपूर्ण है। ऑप्शन एक है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन दो है माधव राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन तीन है संजय राष्ट्रीय उद्यान या फिर ऑप्शन चार है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। आइए देखते हैं। तो माधव राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है सांख्य सागर झील। यह झील मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में स्थित है माधव राधी माधव राष्ट्रीय उद्यान में। तो कहां पर? शिवपुरी में स्थित है माधव राष्ट्रीय उद्यान और शिवपुरी में ही आपका सांख्य सागर झील भी स्थित है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। कौन सा जानवर है जिसे बाघों का डर नहीं लगता, जिसे बाघों का डर नहीं है, जिसे बाघ लोग खा नहीं सकते हैं? ऑप्शन एक है आलसी भालू, ऑप्शन दो है चिंतलस, ऑप्शन तीन है गौर और ऑप्शन चार है बारहसिंगा। आइए इसका आंसर देखते हैं। तो गौर नाम का जो जानवर है उसे बाघों का डर नहीं रहता है। तो गौर क्या होता है आइए उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। तो गौर दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया में पाया जाने वाला बड़ा काले लोम से ढका एक गोजाती पशु है, यानी कि गाय के जात का यह पशु है और काले लोम यानी कि काले बालों से यह घिरा रहता है। तो इसलिए इसे क्या है, कभी भी बाघों का डर नहीं रहता है, ये बिल्कुल निर्भय होकर के घूमता रहता है। कहाँ पर? दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया में यह पाया जाता है। अगला प्रश्न है, गांधी सागर अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन एक है रीवा, ऑप्शन दो है जबलपुर, ऑप्शन तीन है मंदसौर और ऑप्शन चार है सोन। तो आइए देखते हैं कहाँ पर स्थित है गांधी सागर अभ्यारण्य। तो मंदसौर जिले में स्थित है गांधी सागर अभ्यारण्य।
यह अभ्यारण्य नीमच और मंदसौर जिले की उत्तरी सीमा पर है। यह वर्ष 1974 में अधिसूचित किया गया था। तो गांधी सागर जो अभ्यारण्य है 1974 में बनाया गया था और किसकी सीमा विभाजित करता है? नीमच और मंदसौर जिले की सीमा पर स्थित है। तो बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए आगामी परीक्षाओं हेतु। अगला प्रश्न है, नौरादेही अभ्यारण्य कहां पर स्थित है? ऑप्शन एक है मुरैना, ऑप्शन दो है रीवा, ऑप्शन तीन है जबलपुर या फिर ऑप्शन चार है सागर। तो सागर जिले में स्थित है नौरादेही अभ्यारण्य। तो मध्य प्रदेश के सबसे बड़े अभ्यारण्य नौरादेही सागर में स्थित है। इसका क्षेत्रफल ग्यारह सौ चौरानवे पॉइंट सड़सठ किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। और कहां पर स्थित है? तो आपका मध्य प्रदेश के सागर में स्थित है। सबसे बड़ा अभ्यारण्य है यह, आपको याद रखना है। बगदरा अभ्यारण्य की स्थापना कब हुई थी? यह भी बहुत महत्वपूर्ण है, परीक्षाओं में आया हुआ, इसलिए इस प्रश्न को हमने कवर किया। स्टैटिक का बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका आंसर है 1978 में जो है बगदरा अभ्यारण्य की स्थापना हुई थी। तो मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले में स्थित है ये बगदरा जो अभ्यारण्य है, मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले में स्थित है, जिसे मामा ने कभी सिंगापुर बनाने का वादा किया था। इसका क्षेत्रफल 478 वर्ग किलोमीटर है। तो कितना क्षेत्रफल है? 478 बगदरा सिंगरौली। और सिंगरौली को ही ऊर्जा राजधानी भी कहते हैं मध्य प्रदेश की, याद रखिएगा इस बात को। अगला प्रश्न है, विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थापित किया गया? अब ये विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य है तो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ऑप्शन एक है शाजापुर, ऑप्शन दो है उज्जैन, ऑप्शन तीन है आगर मालवा और ऑप्शन चार है देवास। आइए इसका आंसर देखते हैं। जी हाँ, आगर मालवा में आपका विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के जिले में स्थापित किया गया है। देखिए, मध्य प्रदेश के आगर मालवा जिले के सुसनेर क्षेत्र में विश्व का पहला कामधेनु गौ अभ्यारण्य स्थापित किया गया है। यानी पहला गौ अभ्यारण्य कहां पर है? आगर मालवा के सुसनेर नामक स्थान पर। अगला प्रश्न है, चार सींग मृग जो दुनिया में केवल कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है उसे क्या कहते हैं, उसका नाम क्या है? ऑप्शन एक है चौसिंगा, ऑप्शन दो है बारहसिंगा, ऑप्शन तीन है घड़ियाल या फिर ऑप्शन चार है चारंगा। आइए इसका आंसर देखते हैं। तो चौसिंगा कहा जाता है चार सींग वाले मृग को जो दुनिया में केवल कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। तो यह मृग की दुर्लभ प्रजाति है, यह टट्रोसरस प्रजाति में एकमात्र जीवित जीव है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि ये जो मृग की प्रजाति है चौसिंगा, वो कौन सी प्रजाति की है? तो टट्रासरस प्रजाति में एकमात्र जीवित यह जीव है, कौन सा? चौसिंगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो कौन से बाघ अभ्यारण्य से होकर चरण गंगा नदी प्रवाहित होती है? ऑप्शन एक है कान्हा, ऑप्शन दो है पेंच, ऑप्शन तीन है सतपुड़ा या फिर ऑप्शन चार है बांधवगढ़। तो इसका आंसर है बांधवगढ़। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से होकर के चरण गंगा नदी प्रवाहित होती है। तो विंध्य पर्वतमाला के पूर्वी विंध्य क्षेत्र में स्थित यह उद्यान अपने बाघों के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। बालों के लिए नहीं, बाघों के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। कौन सा? तो ये तो आपको दिखाई दे रहा है, इसके नाम में ही है बाघ अभ्यारण्य, यानी बांधवगढ़ बाघ अभ्यारण्य बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। यह भी आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है, कहाँ के शुभंकर भूर सिंह द बारासिंगा के साथ आए चित्रकार का नाम बताइए। आपसे पूछा गया कि भूर सिंह द बारासिंगा जो कान्हा का शुभंकर है उसको किसने दिया था? ऑप्शन एक है रोहन चक्रवर्ती, ऑप्शन दो है रोहन जोशी, ऑप्शन तीन है सूर्या चक्रवर्ती या फिर ऑप्शन चार है सूर्या जोशी। आइए इसका आंसर देखते हैं। तो रोहन चक्रवर्ती ने यहां पर दिया था भूर सिंह द बारासिंगा, जो कान्हा टाइगर रिजर्व का एकमात्र ऐसा टाइगर रिजर्व है जिसका कि मैस्कॉट है अपना। तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान को मार्च 2017 के दौरान देश का पहला ऐसा उद्यान बना जिसका अपना स्वयं का शुभंकर हो, और शुभंकर का नाम क्या है? भूर सिंह द बारासिंगा। किसने दिया था? तो रोहन चक्रवर्ती ने दिया था। तो एकमात्र ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसका खुद का मैस्कॉट है। अगला प्रश्न है, मेघदूत गार्डन कहां पर स्थित है? ऑप्शन एक है मांडू, ऑप्शन दो है ग्वालियर, ऑप्शन तीन है इंदौर और ऑप्शन चार है उज्जैन। तो कहां पर स्थित है मेघदूत गार्डन? जी हाँ, इंदौर में आपका स्थित है मेघदूत गार्डन। और यह प्रश्न कई बार पूछा गया है, static gk का बहुत ही महत्वपूर्ण यह प्रश्न है। तो यह पार्क स्थानीय लोगों के बीच बेहद लोकप्रिय है, साथ ही साथ जो पर्यटक आते हैं उनके लिए भी मुख्य आकर्षण का केंद्र है। कौन सा गार्डन? मेघदूत गार्डन, जो कि इंदौर में स्थित है। तो ये थी हमारी वीडियो static gk से संबंधित। और भी static gk की वीडियो आपके लिए आती रहेंगी, क्योंकि मध्य प्रदेश की जो static gk है आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। तो आप कुछ महत्वपूर्ण कार्य कर लीजिए। अब हमने इतनी मेहनत की है तो आपको कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने हैं, जैसे कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो या एनिमेशंस आपको पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। उसके बाद इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास में कि आपको एनिमेशंस के साथ में मध्य प्रदेश की static gk पढ़ाई जा रही है। static gk एक पोर्शन अब आ गया आपके MPSI, MP police और MPPSC में लगातार पूछा जाने वाला है। तो ये बात अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कर दीजिएगा। उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं। साथ ही साथ में नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए, जिससे जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करेंगे करूंगा तो आपके पास सीधे नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी और डायरेक्ट आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, एक और एनिमेटेड वीडियो, एक और मध्य प्रदेश static gk के साथ ही साथ में हम जो हिस्ट्री और जो भी MPPSC में नया अपडेट हुआ है उससे संबंधित आपके लिए प्रश्न लेकर के आते रहेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप और साथ ही साथ में अतिरिक्त जानकारी के साथ में। तो जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।